Hello friends, how are you? मैं हूं चंदर दुरेजा और आपके साथ स्टार्ट करने जा रहा हूं technical analysis. राइट, बहुत ही इंटरेस्टिंग है और हो भी क्यों नहीं, ये जो है ट्रेडर का बहुत ही मनचाहा टॉपिक है। और ट्रेडर का मनचाहा टॉपिक इसलिए है क्योंकि ये बेसिकली शॉर्ट टर्म ट्रेंड्स बताता है। ये बताता है कि अगर आज एक शेयर 50 रुपए का है तो आने वाले समय में ये कहाँ जाएगा, ये 50 की जगह 55 हो जाएगा या 50 की जगह 45 हो जाएगा। तो सोचो, अगर आपको कोई एक ऐसा इंसान मिले या ऐसा कोई स्टडी मिले जो कि आपको 50 की जगह पर 55 में या 45 में एक फ्यूचर की एक प्रेडिक्शन पहले से कर दे कि ये स्टॉक जो है यहाँ पर जाने वाला है, तो आप कितने जल्दी कितने बड़े अमीर बन सकते हो। राइट, सो technical analysis यही काम करता है। राइट, जितना भी मैंने आपको बताया ये सब कुछ बिल्कुल लोगों के माइंड में है, बट मैं आपको बता दूं technical analysis के भी अपनी कुछ लिमिटेशंस हैं। technical analysis जो स्टडी है वो डेफिनेटली, जो भी technical analysis आज तक हुआ है, कभी भी किसी technical analysis ने ये नहीं कहा कि हम आपको जो बता रहे हैं वो 100% करेक्ट है। ये हो सकता है कि वो जिस बेसिस पर एजम्पशन ले रहा है वो बेसिस जो है वो गलत हो जाए। राइट, मतलब जो भी चार्ट, जो भी स्टडी हम लोग करने जा रहे हैं वो 100% एक्यूरेट डेफिनेटली नहीं है। ये जो है कुछ हद तक 60-70% हद तक ये जो है ठीक है। राइट, तो किसी भी स्टॉक को, किसी भी मार्केट को स्टडी करने के लिए दो एनालिसिस होते हैं। Number 1 fundamental analysis, number 2 technical analysis. Fundamental analysis में हम लोग कंपनी के स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं, कंपनी जिस इकोनॉमी में है उस इकोनॉमिक के बारे में बात करते हैं, पॉलिटिकल एनवायरनमेंट की बात करते हैं, कंपनी के बहुत सारे balance sheet, profit and loss account, business, future, past, directors, share holding pattern वगैरह वगैरह चेक करते हैं। बट technical analysis में ऐसा हम कुछ भी नहीं करते। technical analysis में हम सिर्फ ये देखते हैं कि जो चार्ट हम लोग देख रहे हैं पास का, वो जो है वो हमारा चार्ट क्या एक हिंट दे रहा है, मतलब ये जो स्टॉक है वो आगे जाने वाला किस डायरेक्शन में है। हम चार्ट के बेसिस पर, चार्ट मतलब एक मैं आपको दिखा सकता हूं, लाइक मैंने एक investing.com करके एक वेबसाइट ओपन की है जिसमें मैंने आपको यहाँ पर निफ्टी का चार्ट दिखाया है। तो ये जो चार्ट है, ये चार्ट हमें क्या शो कर रहा है, इसके बेसिस पर हम ये आपको आइडेंटिफाई करने जा रहे हैं कि आने वाले समय में निफ्टी कहाँ जाएगा। ऐसे हम किसी पर्टिकुलर स्टॉक के बारे में बात कर सकते हैं, Reliance, Tata, Birla, whatever you like. आप इसमें जो है किसी भी कंपनी का नाम डालिए, वो चार्ट आ जाएगा। उस चार्ट के बेसिस पर technical analysis स्टडी करेंगे और हम लोग ये आपको साथ डिस्कस करेंगे कि ये स्टॉक आगे कहाँ जाने वाला है। No doubt, not with the 100% accuracy, but with the accuracy of 70%, 80%, to some extent it is good.
Right sir. सो मैंने आपको बता दिया कि एक्चुअल में technical analysis है क्या। मैं एक बार फिर से आपके साथ डिस्कस करता हूं technical analysis के बारे में, that what we mean about this, right. So technical analysis introduction, right, हम लोग आपके साथ इस वीडियो में करने जा रहे हैं। बट उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो stock market है उसका एक ही बेसिकली रूल है, और वो रूल है basically demand and supply. There is no other rule in the stock market. Stocks prices are basically always always based on the demand and supply. अगर किसी स्टॉक का डिमांड ज्यादा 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 होता जा रहा है और सप्लाई मतलब लोग बेचना कम चाहते हैं तो प्राइस जो है वो बढ़ जाता है। और अगर लोग बेचने वाले बहुत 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 ज्यादा आने वाले आ गए हैं और लेने वाला कोई नहीं है तो जो सेलर है वो कम प्राइस पर भी बेचना तैयार हो जाता है, इससे प्राइस डाउन हो जाता है, राइट। बस एक यही रूल है stock market के अंदर जो कि बेसिक है। हम लोग आपके साथ इस वाली वीडियो के अंदर ये डिस्कस करने जा रहे हैं कि हमारा जो technical analysis है वो डिमांड एंड सप्लाई को जानता तो है, पर डिमांड एंड सप्लाई के बेसिस पर ये आइडेंटिफाई करने जा रहा है कि फ्यूचर में प्राइसेस की मूवमेंट कहां पर होने वाली है, राइट। अगर हम आपको रिटर्न में बताएं कि ये एक्चुअल में technical analysis है क्या, हम लोग स्टडी क्या करने वाले हैं, तो हम यहाँ पर आपको ये कहेंगे that technical analysis is the study of mister market. हमने पूरी मार्केट को जो है मिस्टर मार्केट बोला है कि it is the study of mister market. हम लोग मिस्टर मार्केट की मूवमेंट को बेसिकली प्रिडिक्ट करने जा रहे हैं, किस बेसिस पर? On the basis of the different different charts, right. Technical analysis is the study of the mister market action through the use of charts for the purpose of forecasting future price trends. तो technical analysis बेसिकली मार्केट की डायरेक्शन को देखते हुए ये आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेगा कि मार्केट जो है वो किस डायरेक्शन में जा रही है, राइट। मैंने आपको बता दिया कि हर एक मेथड, हर एक थ्योरी 100% एक्यूरेसी कभी भी नहीं देती, but to the some extent it is good, right. अच्छा, ये जो हम स्टडी करेंगे वो किस बेसिस पर करेंगे? It will be based on the charts, right. It will be based on the charts. अब सर चार्ट्स के अंदर बेसिकली हमने ग्राफ आपको दिखा तो दिया, बट ग्राफ के अंदर हम लोग देखेंगे क्या? मेनली हम तीन चीजें ग्राफ के अंदर देखते हैं। Number 1 price, number 2 volume and number 3 open interest, right. Price के मूवमेंट आप समझते हैं कि रिलायंस का आज का शेयर जो है मान लो 1200 रुपए का है, तो एक दिन पहले जो है वो सपोज 1150 का था, उससे पहले 1100 का था, उससे पहले 1150 का था एंड सो ऑन। तो हमने हर रोज के, हर डेली के क्लोजिंग प्राइस को मिलाते हुए एक लाइन खींच दी, ठीक है। मैं वापस आपको investing.com पे लेके जा रहा हूं। मैंने यहाँ पर investing.com पर यहाँ पर डाल दिया रिलायंस, ठीक है। और रिलायंस कंपनी को डालने के बाद हमारे पास ऑप्शन आ जाता है, हमने रिलायंस इंडस्ट्रीज ऑप्ट किया, राइट। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज का ये आपके पास चार्ट आ गया, राइट। तो आप देख रहे हैं ये जो है वो एक लाइन बनी हुई है आपके सामने। ये जो लाइन है ये लाइन बेसिकली क्या शो कर रही है, ये हर एक रोज हर डेली के बेसिस के क्लोजिंग प्राइस को मैच करते हुए एक लाइन ग्राफ की हुई है। ये मैंने आपके सामने 10 साल का ग्राफ लिया हुआ है, इसको थोड़ा सा कम कर देते हैं। मैंने एक साल का ग्राफ सेलेक्ट किया तो ये एक साल के क्लोजिंग प्राइसेस को मैच करते हुए बेसिकली एक लाइन ड्रॉ की है, ठीक है। So what I mean to say कि हम लोग आपके साथ एक ग्राफ देखेंगे, उस ग्राफ के अंदर ये आइडेंटिफाई करेंगे कि ये जो ग्राफ है वो हमें technical analysis के अकॉर्डिंग क्या शो कर रहा है, क्या बता रहा है, राइट। सो अच्छा, एक चीज और बता दूं यहाँ पर कि जो ये ग्राफ होता है वो किस बेसिस पर यहाँ पर आपके सामने बना हुआ है, that is based on the price movement, right. तो पास के प्राइस के मूवमेंट के बेसिस पर हमने यहाँ पर ग्राफ बनाया, राइट। और इसके साथ साथ हम लोग ये भी देखेंगे कि ग्राफ के अंदर प्राइसेस जो है वो किस वॉल्यूम के साथ बढ़ रहे हैं। नंबर 2 क्या, वॉल्यूम, मतलब ये जो प्राइस है देखो यहां से जो है ये this is 1202, 1202 के बाद ये जो है 1277 में पहुंच गया। तो 1202 के बाद जब 1277 पे पहुंच गया तो हम ये देखेंगे कि जो प्राइस की मूवमेंट है उस समय जब ये प्राइस 1202 से 1277 पे पहुंच गया तो बेसिकली वॉल्यूम क्या था, मतलब कितनी क्वांटिटी जो है मार्केट में डिमांड एंड सप्लाई के थ्रू ट्रेड हुई है। देखो कोई भी ट्रेड होने के लिए डिमांड और सप्लाई दोनों जरूरी है, मतलब कि आप बायर भी चाहिए सेलर भी चाहिए। तो जब बायर और सेलर दोनों होगा तो ही बेसिकली ट्रेड होगा। तो ट्रेडेड वॉल्यूम जो है हमें देखना बहुत जरूरी है ये आइडेंटिफाई करने के लिए कि आने वाले समय में क्या होने वाला है, राइट। मैंने आपको बात बताई कि चार्ट्स हम जो देखते हैं that will be based on the price, that will be based on the price, number 2 based on the volume and number 3 based on the open interest. अब ये ओपन इंटरेस्ट क्या होता है, देखो जब आप फ्यूचर के बारे में बात करते हो, ऑप्शंस के बारे में बात करते हो, फ्यूचर एंड ऑप्शंस के बारे में, तो फ्यूचर एंड ऑप्शंस के अंदर हम लोग बेसिकली ओपन इंटरेस्ट के बारे में बात करते हैं। मींस मान लो हमने जो है एक फ्यूचर बाय किया हुआ है, राइट, तो जितनी क्वांटिटी का हमने फ्यूचर बाय किया हुआ है, जितने वॉल्यूम हमने लिया हुआ है, वो एक ओपन इंटरेस्ट की क्वांटिटी बनाती है। ऐसे बहुत सारे लोगों ने लिया होगा, तो that is total open interest, right. So what I mean to say, open interest भी हम लोग यहाँ पर ग्राफ में देखते हैं। तो तीन चीजें चार्ट्स में देखेंगे technical analysis के लिए, एक तो price, number 2 volume and number 3 आपको मैंने कहा that is Open interest. और ये ओपन इंटरेस्ट कहां पर देखते हैं? In the future and options, right. और जो ये चार्ट है बेसिकली ये क्या करता है, this provide us a helping hand, it is just a aid, it is just a tool to analyse the stock, to analyse the market, right. और जो ये मार्केट ट्रेंड होगा वो या तो हो सकता है कि बुलिश हो और या हो सकता है बेरिश हो। बुलिश मतलब बढ़ता हुआ ट्रेंड, या हो सकता है घटता हुआ ट्रेंड, दो ही ट्रेंड हो सकते हैं, या तो बुलिश और या तो बेरिश, राइट। तो हम लोग technical analysis में ये आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं कि ये जो ट्रेंड चल रहा है ये बुलिश है या बेरिश है। तो अगर हमें लगता है बुलिश है मतलब मार्केट जो है फ्यूचर में ग्रो करने वाला है, तो हम लोग बाय कर लेते हैं। और बाय करने के बाद जब मार्केट में मूवमेंट आती है, अपर साइड में जब मार्केट जाती है तो हम लोग सेल कर देते हैं। एंड वाइस वर्सा, अगर मान लो हमें लगता है हमारा टेक्निकल चार्ट ये बोलता है कि मार्केट में डाउनफॉल आने वाला है, तो अगर डाउनफॉल आने वाला है तो हम पहले सेल कर देते हैं। सेल करने के बाद जब मार्केट में डाउनफॉल आ जाता है तो हम बाय कर लेते हैं। तो इस तरह से हमारे पास जो है फिर से प्रॉफिट होता है, right. So what I mean to say, हम लोग चार्ट्स के थ्रू बेसिकली बुलिश या बेरिश मार्केट ट्रेंड को एनालाइज करने की कोशिश करेंगे, राइट। सो हमने आपको ये बताया कि बेसिकली technical analysis होता क्या है। मैं रिपीट कर देता हूं, technical analysis is the study of mister market action through the use of the charts for the purpose of forecasting future price trends. हम लोग फ्यूचर के प्राइस ट्रेंड्स को एनालाइज करने के लिए बेसिकली मिस्टर मार्केट को देखते हैं कि technical analysis के थ्रू ये मार्केट कहां पर जाने वाला है, राइट। अच्छा, इसके बाद चार्ट्स में हम लोग क्या देखते हैं, तीन चीजें, एक तो प्राइस, दूसरा वॉल्यूम और तीसरा ओपन इंटरेस्ट, बस तीन चीजें, राइट। और ये चार्ट्स कुछ नहीं होते हैं, charts are just a tool for analysing the technical charts, technical analysis. चलिए, इसके अलावा कि हम लोग technical analysis के बारे में और आगे बातें करें, हमें कुछ बातों का पता होना बहुत जरूरी है कि एक्चुअल में technical analysis जो अपना रिजल्ट प्रोवाइड करेगा, एक्चुअल वो रिजल्ट भी क्यों प्रोवाइड कर रहा है, वाई। तो डेफिनेटली technical analysis भी कुछ ना कुछ एजम्पशन लेता होगा, कुछ ना कुछ बात एज्यूम करता होगा, जिसके बेसिस पर technical analysis आपको ये कॉन्फिडेंटली बोल रहा है कि मार्केट में प्राइस मूव ऊपर जाने वाला है या नीचे जाने वाला है। तो वो जो एजम्पशंस हैं वो एजम्पशंस जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर हम वो एजम्पशंस नहीं जानेंगे तो हमारा technical analysis का जो रिजल्ट है वो हम लोग 100% फॉर्मेट में यूज भी नहीं कर पाएंगे। मीन्स कोई भी एजम्पशन अगर फेल होती है तो हमारा technical analysis का जो रिजल्ट है वो भी फेल हो जाएगा, राइट। सो हमें पहले वो एजम्पशंस जाननी जरूरी है जिस बेसिस पर हमारा technical analysis प्राइस मूवमेंट्स के बारे में आपको प्रिडिक्ट करता है, गाइड करता है, बताता है। ये क्या है, let us talk about.
So there are three assumptions on the basis of on which technical approach is based. तीन assumptions हैं जो कि हमारा technical analysis जो है वो बेसिकली स्टडी जो है वो कंसिडर करती है। Number one, market action discounts everything. What does it means? देखो, मैंने अभी आपको रिलायंस कंपनी का एक शेयर प्राइस की मूवमेंट बताई जिसका जो क्लोजिंग प्राइस है वो है 1126.45, राइट। अब ये जो क्लोजिंग प्राइस है 1126.45, that price consider everything that is known to the market. देखो मार्केट में क्या पता है, मार्केट को पता है कि रिलायंस कंपनी ने जियो ऑलरेडी निकाल दिया है। रिलायंस मार्केट को पता है कि जियो जो है वो किस तरह से काम कर रहा है। मार्केट को पता है कि कंपनी ने डेप्ट कितना लिया हुआ है। मार्केट को पता है आने वाले समय में जो इलेक्शन आने वाले हैं उसका इंपैक्ट हमारे रिलायंस कंपनी पर क्या होगा। So market knows each and everything and this price is the basically function of the no doubt demand and supply, and demand and supply created only on the basis of the news available in the market, and hence the price available in the market is the price which includes, which consider each and every news. So जो ये प्राइस हमें मालूम चल रहा है, इस प्राइस के अंदर सब कुछ ऑलरेडी इंक्लूडेड है जो कि मार्केट में अवेलेबल है, मार्केट में न्यूज अवेलेबल है। So price is the main thing, right. इसको हम लोग एक और तरह से समझ सकते हैं। पहली बात तो मैंने आपको बताई that price जो है वो बहुत बड़ी चीज है, और जो प्राइस है, this price is basically based on the fundamental analysis, political news, economical factors of the company. Each and everything is already discounted, already considered in the price, right? मैं आपको ये बोला कि डिमांड एंड सप्लाई, देखो प्राइस के मूवमेंट के बारे में बता रहे हैं कि प्राइस जो है इतना इंपॉर्टेंट क्यों है हमारे लिए। डिमांड एंड सप्लाई जो है वो किसी भी कंपनी के शेयर का प्राइस बताती है, राइट। और डिमांड एंड सप्लाई जो क्रिएट होती है वो नो डाउट इन सभी के सभी फैक्टर्स को कंसिडर करने के बाद क्रिएट होती है, राइट। तो price is the result, outcome of each and every component of the Reliance company. Price जो है रिफ्लेक्ट्स एवरीथिंग, प्राइस के अंदर सब कुछ ऑलरेडी शो हो रहा है। तो हम लोग सब कुछ स्टडी नहीं करते, हम लोग क्या स्टडी करते हैं, हम प्राइस स्टडी करते हैं कि प्राइस कितना मूव हुआ है, राइट। तो technical analysis कहता है technical analysis is the study of the price because price includes each and everything. हम लोग फंडामेंटल एनालिसिस की तरह टेक्निकल के अंदर बाकी सब कुछ बिल्कुल भी कंसिडर नहीं करते। हम लोग देखते हैं कि आज क्या हमारे सामने है, जो भी हमारे सामने आज प्राइस है उसको एनालाइज करते हैं कि प्राइस की मूवमेंट कल के प्राइस के कंपैरिजन में कितनी हुई, प्राइस ऊपर गया नीचे गया, राइट। हम लोग रीजंस को आइडेंटिफाई नहीं करते because reason हो सकता है कि नोन हो, हो सकता है अननोन हो, हमें पता हो नहीं पता हो, बट मार्केट को सब कुछ पता है। तो मार्केट ने जो प्राइस हमें दिया है हम उसकी मूवमेंट के बेसिस पर ये आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं फ्यूचर में प्राइस क्या होगा।
Right. So यहां पर हमने कहा price is the basically main component of any stock, of any market, and price includes everything, and hence we will consider price movement, not the reasons why the price is moving, right? Market, Mr. Market ने ऑलरेडी प्राइस को जो जनरेट किया है वो डिमांड एंड सप्लाई से किया, on the basis of news किया है। अगर आप प्राइस स्टडी कर रहे हो तो ऑलमोस्ट आप ऑलरेडी सब कुछ स्टडी कर रहे हो, राइट। तो यहां पर हम लोग किसी भी स्टॉक के फंडामेंटल में नहीं जाते हैं, टेक्निकल में हम लोग प्राइस की मूवमेंट को स्टडी करते हैं, क्योंकि market action discounts everything in the price. First assumption on the basis of which basically technical analysis is based, right? Number second assumption, prices moves in trends. <clears throat> What does it mean? देखिए, अगर मैं technical analysis के थ्रू आपको ये बोल दूं कि भैया ये जो स्टॉक है ये अपवर्ड जाने वाला है, बुलिश है, राइट, तो इसका मतलब है कि आप आज स्टॉक परचेज करेंगे तो आगे जाके बेच देंगे, राइट। बट अगर मैं बोलूं कि नहीं अपवर्ड तो है, आगे वाले समय का कुछ नहीं पता, <clears throat> तो technical analysis is the wastage. जब आपको आगे का नहीं पता तो आज अगर आपने एनालाइज करके बता भी दिया, ये तो कोई भी बता देगा। मैंने कहा आपको, मैं अभी तक आपने बिल्कुल भी एनालिसिस नहीं किया, बताओ। मैंने आपको यहाँ पर एक 1 मंथ का चार्ट दिखाया, बताओ इंक्रीज हो रहा है प्राइस या डिक्रीज हो रहा है? तो आप कहेंगे सर देख लेते हैं, मतलब हमने क्या किया, हमने यहाँ तक की बात की, थोड़े समय की बात की, राइट। अब यहाँ से जब जा रहे हैं तो हम कहेंगे प्राइस इंक्रीज हो रहा है, जब यहाँ से कंसिडर करेंगे तो प्राइस डिक्रीज हो रहा है, <clears throat> right. मतलब technical analysis में जो है आप चार्ट देख के आइडेंटिफाई कर रहे हो कि प्राइस जो है ऑलरेडी पास्ट में क्या हो चुका है, पास्ट तो आप आइडेंटिफाई कर सकते हो, अगर आप फ्यूचर आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे तो आपके technical analysis का कोई बेनिफिट नहीं है। So what I mean to say, what this all this mean to say is that <clears throat> market में जो प्राइसेस हैं वो एक डायरेक्शन से मूव होते हैं, मार्केट में जो प्राइसेस हैं वो एक ट्रेंड से मूव होते हैं, राइट। और हम हमेशा हमेशा उसी ट्रेंड को फॉलो करते हैं, या तो बुलिश ट्रेंड होता है या तो बेरिश ट्रेंड होता है। I repeat, या तो बुलिश ट्रेंड होता है या तो बेरिश ट्रेंड होता है। अगर बुलिश ट्रेंड है, मार्केट में प्राइस ऊपर जा रहे हैं, तो ऑब्वियसली आप पहले बाय करोगे फिर सेल करोगे। अगर बेरिश ट्रेंड है तो पहले बेचोगे फिर खरीदोगे, राइट। आपको उस ट्रेंड को पकड़ना है बेसिकली। अगर आप उस ट्रेंड को पकड़ पाए तो definitely you are a winner, और अगर आप उसने ट्रेंड को आपने नहीं पकड़ा तो definitely you are a big loser, right.
राइट। तो हमने आपको ये कहा कि हमें उस ट्रेंड को आइडेंटिफाई करना है। उस ट्रेंड को आइडेंटिफाई करते हुए हम ये मान के चलते हैं कि फ्यूचर में अगर पास्ट में अगर अप ट्रेंड चल रहा था, फ्यूचर में भी ये अप ट्रेंड में जाएगा, राइट। पर नो डाउट अप ट्रेंड की भी एक लिमिटेशन होती है। मैंने कहा प्राइस ऊपर जा रहा है, जा रहा जा रहा, तो हमेशा ऊपर नहीं जाएगा, तो कहीं ना कहीं जाके वो रिस्ट्रिक्ट होगा, वापस नीचे भी आएगा। मतलब एक स्टेज ऐसी आएगी जिसको हम बोल सकते हैं that is the reversal. Generally price moves in trend, but price moves in trend till the time they start reversal pattern. और जैसे उन्होंने रिवर्सल स्टार्ट कर दिया तो डेफिनेटली पहले अपवर्ड जा रहा था तो रिवर्सल अगर स्टार्ट कर दिया तो वो अब डाउन ट्रेंड में आ गया। अगर डाउन ट्रेंड जा रहा था, रिवर्सल स्टार्ट कर दिया तो अब वो अप ट्रेंड में जाएगा, राइट। तो यहां पर हम लोग यही कहते हैं कि मिस्टर मार्केट जो है वो जब भी मूव करता है तो उसका एक ट्रेंड होता है, राइट। और ट्रेंड जो है वो हम लोग अर्ली स्टेज पर आइडेंटिफाई करके ही इस मार्केट के अंदर प्रॉफिट आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और अगर आपने अर्ली ट्रेंड पे नहीं किया प्राइस को, ट्रेंड को एनालाइज, तो उसका बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। और ट्रेंड की हमेशा एक लिमिट होती है, एक ट्रेंड पर जाने के बाद रिवर्सल आता है तो उस रिवर्सल के बाद ट्रेंड, नया ट्रेंड स्टार्ट हो जाता है, right. This is the second assumption of the technical analysis. और तीसरी बात जो हमारा technical analysis यूज करता है that is history repeats itself. पुराना जो समय है, मतलब जो पहले हो चुका है मार्केट में, अब वो वापस आएगा, राइट। मैंने कहा सर हमेशा से ऐसा हुआ है कि जो बच्चा ज़्यादा मेहनत करता है वो ज़्यादा मार्क्स लाता है, राइट। मिस्टर ए ने ज़्यादा मेहनत की, वो पास हुआ, ज़्यादा मार्क्स लाया, राइट। अब बताओ क्या ये आपके साथ भी होगा? Yes, history repeats. अगर पुराने वाले में कोई लॉजिक है तो वो डेफिनेटली वो आपके साथ भी होगा, राइट। तो ये बात तो मैं अगर आपको नहीं भी बताऊं तो भी चलेगा। मैंने कहा अगर आप रेड लाइट जंप करोगे तो चालान कटेगा, बहुत लोगों का कट चुका है। आप उसी रेड लाइट को अगर आप भी जंप करोगे तो आपका भी चालान कटेगा। History repeats, right. So what I mean to say कि आप कोई भी एग्जांपल ले लो कि अगर पुरानी चीज जो है एक आपको रिजल्ट प्रोवाइड कर रही है तो आप मान के चलो कि वो फ्यूचर में भी रिजल्ट प्रोवाइड करेगी। ये सब कुछ मैं नहीं बोल रहा हूं, ये हमारा technical analysis बोल रहा है, हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ, राइट। तो हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ में हमने कहा that it is the study of the human philosophy. कहते हैं सर अगर आपको stock market में पैसा बनाना है तो आपको तीन चीजों को सीखना बहुत जरूरी है, इनफैक्ट चार। Fundamental analysis, number 2 technical analysis, right. अगर आप इन दोनों चीजों में एक्सपर्ट हैं भी, उसके बावजूद भी आप जो है प्रॉफिट अच्छा कमा लोगे, that is not compulsory. इन दोनों के अलावा भी आपको दो चीजें और सीखनी होंगी, राइट। और वो दो चीजें क्या हैं? Next two things are, number 1 money management. आपके पास 1 करोड़ रुपया है, आपने सारा पैसा आज ही लगा दिया फंडामेंटल को ध्यान में देते हुए, मार्केट गिर गई, क्या कर लोगे आप?
You must have a ability to utilize your funds on the proper timings, right. आपको अपने फंड्स को प्रॉपर वे में यूज करना है, राइट। तो तीसरी चीज, अगर आप stock market से अच्छा पैसा बनाना चाहते हो तो that is money management. And number fourth thing that is again very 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 important, that is human philosophy. देखिए <clears throat> market में कोई न्यूज आती है, राइट, मार्केट में न्यूज आई कि एक्स कंपनी का जो प्रॉफिट जो है पिछले साल के कंपैरिजन में डबल हो गया, राइट। अब जैसे ही आप न्यूज सुनोगे तो आप एक रिएक्ट करोगे, क्या रिएक्ट करोगे, यार प्रॉफिट डबल हो गया, कंपनी बहुत अच्छी है, तो आप शेयर बाय करना शुरू करोगे। आप बाय करोगे तो बताओ ऐसे ही जितने भी लोग होंगे मार्केट में जब इस न्यूज को सुनेंगे वो भी क्या करेंगे, बाय करेंगे, right. Means each and every person has the same philosophy, right. और अगर सभी लोग बाय करेंगे, सभी सभी परचेज करेंगे, तो सेलर जो है डेफिनेटली ज्यादा रेट में बेचना पसंद करेगा। जब ज्यादा रेट में बेचना पसंद करेगा तो मार्केट प्राइस क्या होगा, मार्केट प्राइस बढ़ जाएगा, right. So market price increase. So this is the human philosophy जिसने मार्केट को बढ़ा दिया। सब लोग एक ही जैसी बातें सोचने लगे और मार्केट पर इसका पॉजिटिव इंपैक्ट आया, राइट। मैंने कहा already BJP government is in power, right, election आने वाले हैं, राइट। अब बताओ अगर बीजेपी गवर्नमेंट नहीं रहेगी तो बाकी सभी लोग क्या सोचेंगे कि जो रूल्स बीजेपी ने बनाए हुए हैं वो जो है फॉलो नहीं हो पाएंगे, तो हो सकता है मार्केट में इंपैक्ट आए। तो ह्यूमन फिलोसफी क्या कहेगी, जल्दी से निकल जाओ ताकि हम लोग बाद में इसको परचेज कर लें, राइट। सो जब सभी लोग ये सोचेंगे तो मार्केट अपने आप से डाउन होगा, and vice versa, right. What I mean to say, हमें ह्यूमन साइकोलॉजी को, फिलोसॉफी को सोचना पड़ेगा कि लोग जो है किसी भी न्यूज पर, किसी भी इवेंट पर, किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पर रिएक्ट कैसे करेंगे, राइट। और मार्केट जो है वो इसी बेस पर भी चलता है। सो हमें चौथी बात मार्केट से प्रॉफिट कमाने के लिए ये भी सीखने की बहुत जरूरी है that human philosophy क्या है, right. And since pattern worked in the past, assume they will work in the future as well. Again ये तो वही बात हो गई, history repeats itself, right. History जो है वो डेफिनेटली रिपीट होती है, ये बात भी हमारा technical analysis पहले से एज्यूम करके चलता है, राइट। सो तीन बातें मैंने आपको बताई on the basis of which basically technical analysis is based. अगर इनमें से कोई भी एजम्पशन जो है मार्केट में फ्यूचर एप्लीकेबल नहीं होती है तो डेफिनेटली technical analysis जो आपको रिजल्ट प्रोवाइड करेगा वो 100% करेक्ट नहीं होंगे, राइट। इसके अलावा आने वाले वीडियोस के अंदर हम आपके साथ कुछ थ्योरीज डिस्कस करने जा रहे हैं। एग्जामिनेशन पैटर्न के अकॉर्डिंग बात करें तो एग्जामिनेशन के अंदर जनरली थ्योरीज आती हैं, राइट, और नो डाउट थ्योरीज जो है वो प्रॉपरली प्रैक्टिकल ओरिएंटेड हैं। आप जो है technical analysis की बहुत बहुत सारी बातें जो है इन थ्योरीज के थ्रू जानेंगे भी, राइट। पर थ्योरी जो है वो थ्योरी फॉर्मेट में ज़्यादा आती है, प्रैक्टिकल न्यूमेरिकल फॉर्मेट में बहुत बहुत रेयर आती है, राइट। तो हम आपके साथ आने वाली वीडियो के अंदर इन्हीं थ्योरीज के बारे में आपके साथ बात करने जा रहे हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.